मैं आपको बता दूँ कि अगर आप PM-kisan yojana के लाभार्थी हैं तो PM-kisan yojana की पोर्टल पर एक बड़ा बदलाव किया गया है। उसमें एक नया ऑप्शन को ऐड किया गया है जिसका नाम है ekyc। तो दोस्तों आपको इसको जल्दी से कर लेना है, क्योंकि आने वाली भविष्य में जो अभी किस्तें आने वाली हैं, अगर आपने ekyc नहीं किया तो वो किस्तें आपकी रोक दी भी जा सकती हैं। इसलिए आपको ekyc करना ज़रूरी है। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे ekyc कर पाएंगे, लाइव करके दिखाऊंगा और इसमें क्या-क्या डॉक्यूमेंट की ज़रूरत पड़ती है मैं ये भी बता देता हूँ। तो सबसे पहले आपको एक आधार नंबर की ज़रूरत पड़ती है। उसके बाद आधार कार्ड नंबर से जो मोबाइल नंबर लिंक हो उसकी ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि उसी पे आपको ओ टी पी जाता है, वही ओ टी पी को आपको वेरीफाई करना है। तो चलिए पहले मैं चलता हूँ इस पोर्टल पर, पोर्टल पर आपको चल के दिखाता हूँ कि कैसे कैसे ये करना है। तो चलिए वीडियो करते हैं शुरू। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं मैं पीएम किसान की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ चुका हूँ। आप भी इस लिंक पे, मतलब आप भी इस पोर्टल पे आ जाइए। पोर्टल पे आने के बाद आपको थोड़ा यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करके आना है। यहाँ पे ये फॉर्मर कॉर्नर में आपको यहाँ पे देख लेना है। यहाँ पे एक ekyc का ऑप्शन आ रहा है, मैं थोड़ा जूम करके आपको दिखा दे रहा हूँ। ये देख लीजिए ekyc का एक ऑप्शन आ रहा है। तो सिंपली आपको क्या करना है, इसी पर क्लिक कर देना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक दूसरा इंटरफेस खुल के सामने आएगा, मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो देखिए कुछ इस तरीके का इंटरफेस खुल के आएगा। थोड़ा नीचे स्क्रॉल करके आएंगे, यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है आधार ekyc। तो सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको अपना आधार नंबर एंटर कर देना है। उसके बाद यहाँ पे ये जो कैप्चा दिखाई पड़ रहा है यहाँ पे आपको लाके फिल कर देना है। तो चलिए मैं एक आधार नंबर को एंटर कर देता हूँ और कैप्चा को भी फिल कर देता हूँ। तो आप देख सकते हैं मैंने एक आधार नंबर को एंटर करके कैप्चा को फिल करके अब मुझे क्या करना है, यहाँ पे सर्च वाले बटन पर क्लिक कर देना है। तो चलिए हम क्लिक कर देते हैं। यहाँ पर देखिए अब लिखा, लिख के आ गया, आ गया है रिकॉर्ड नॉट फाउंड। तो दोस्तों ये इसलिए आया है क्योंकि इनके आधार की ekyc पहले से हो चुकी है, यानी कि जब कनेक्शन हुआ था पहले ही इनका हो चुका है। जिनका नहीं हुआ है तो उनका यहाँ पे एक ऑप्शन खुल के आएगा जिसमें गेट ओ टी पी का ऑप्शन आएगा। आप गेट ओ टी पी पर क्लिक करेंगे, ओ टी पी आएगा, ओ टी पी को वेरीफाई कर देंगे, उसके बाद हो जाएगा। लेकिन जिन किसान भाइयों का ये चीज़ हो चुका है उनके ऑप्शन में यही आएगा कि रिकॉर्ड नॉट फाउंड। तो आपको कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपका भी रिकॉर्ड नॉट फाउंड का ऑप्शन आ रहा है तो कि आपको भी ekyc करने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये उन्हीं के लिए है जिनकी ekyc नहीं हुई है, क्योंकि अगर उनका आधार नंबर आप यहाँ पे एंटर करेंगे तो आप ekyc का ऑप्शन आ जाएगा ekyc करने के लिए। तो ज़्यादा प्रोसेस नहीं है, मैंने प्रोसेस पहले भी बता दिया है आपको कि जैसे ही आप ओके करेंगे, सर्च करेंगे तो आपको एक गेट ओ टी पी का ऑप्शन आएगा, ओ टी पी आएगी, ओ टी पी वेरीफाई कर देना है, आपका पूरा हो जाएगा प्रक्रिया।